नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में verb से रिलेटेड एक प्रैक्टिस सेट लिया है। इस प्रैक्टिस सेट में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, question number one, the moon blank by night. तो आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। तो ऑप्शन बी जो है the moon shines by night, तो इसका जो मतलब हो जाएगा चांद जो है रात को चमकता है, चांद रात को चमकता है, इसका मतलब हो जाएगा। तो चांद जो है रात को चमकता है, ये जो है यूनिवर्सल ट्रूथ है, मतलब सच्चाई है। और यूनिवर्सल ट्रूथ जो है हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, they blank my friends in the park yesterday. तो अब जब सेंटेंस में आपको यस्टरडे एगो मिल जाता है तो आप हमेशा वो जो टेंस है वो हमेशा टेंस जो आता है ये आता है पास्ट इंडेफिनिट। तो इस पास्ट इंडेफिनिट की जो verb है केवल एक है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो सी की सेकंड फॉर्म है सो, ये इसका करेक्ट हो जाएगा। और थर्ड फॉर्म जो होती है ये होती है सीन, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा उन्होंने कल मेरे दोस्तों को पार्क में देखा, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number third, I blank him only one letter so far. आप लोग पहले सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, जो है I have sent him only one letter so far, मतलब मैंने उसे अभी तक केवल एक ही पत्र भेजा है। तो इसका जो है सेंटेंस के मतलब के अनुसार जो है ऑप्शन सी इसका जो है करेक्ट हो जाएगा, अप्रोप्रिएट जो है ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है I shall telephone you when he blank back. तो when he comes back इसका करेक्ट हो जाएगा, कम्स बैक। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब सेंटेंस जो है एक टेंस जो है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो अगला जो है हमेशा जो है ये फ्यूचर में होगा, तो ये आप याद रखें। जब बीच में आपको डब्ल्यू एच वर्ड मिल जाता है और एक टेंस जो है हमेशा आपको प्रेजेंट में करना है, दूसरा जो है हमेशा फ्यूचर में होगा, तो ये आप याद रखें। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा जब वह वापस आएंगे, मतलब when he comes जो है बैक, मतलब जब वह वापस आएंगे तो मैं आपको फ़ोन करूंगा, तो आई शैल टेलीफोन you, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है can I have some milk before I blank to bed question mark. तो यहाँ पे जो है आई गो हो जाएगा, आई गो टू बेड, मतलब जो है क्या मैं सोने से पहले, क्या मैं सोने से पहले दूध पी सकता हूँ, तो यहाँ पे जो है इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number six, he blank asleep while he was driving. तो मतलब गाड़ी चलाते समय वह सो रहा था। तो इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा गाड़ी चलाते समय वाइल ही वॉज ड्राइविंग तो ही फेल अस्लीप। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको याद रखना है जब दोनों घटनाएं पास्ट की हैं, जैसे यहाँ पे जो है पास्ट दिया है तो यहाँ पे भी हमेशा जो है पास्ट आएगा। जब बीच में जो है वाइल दिया है, जैसे गाड़ी चलाते समय वह सो रहा था, तो गाड़ी चलाते समय तो मतलब जिस टाइम गाड़ी चला रहा था तो वो टेंस जो है पास्ट का है, तो वो सो रहा था, मतलब उसी टाइम वो सो रहा था। तो जब वो गाड़ी चला रहा था तो पास्ट की बात है, तो जब वो सो रहा होगा तो भी पास्ट की बात होगी। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, I am sure I blank him at the party last night. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है जब सेंटेंस के लास्ट में एगो, यस्टरडे, लास्ट नाइट आपको मिल जाता है तो आपको जो सेंटेंस है हमेशा पास्ट इंडेफिनिट में यूज करना है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। तो I am sure मतलब जो है मुझे यकीन है कि मैंने उसे कल रात पार्टी में देखा था, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, he blank here for the last five years. तो इसमें आपको याद रखना है जब आपको सेंटेंस में टाइम दिया हो for the last five years तो आपको हमेशा जो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस या फिर जो है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस चूज करना है। तो यहाँ पे जो है प्रेजेंट का दिया है तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस, तो he has been working here for the last five years. तो इसका जो मतलब हो जाएगा वह पिछले पाँच साल से उसके साथ काम कर रहा है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब आपको टाइम दिया हो तो आपको हमेशा हैज बीन have been वाला ऑप्शन चूज करना है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, he thanked me for what I blank. आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। जब शुरुआत में आपको जो है पास्ट दिया है तो आगे भी आपको पास्ट यूज करना है। तो यहाँ पे जो है हैड डन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा मैंने जो किया, मतलब जो भी मैंने पास्ट में किया होगा तो उसके लिए उसके लिए जो है उन्होंने मुझे धन्यवाद दिया। तो उन्होंने मुझे जो धन्यवाद दिया ये पास्ट में दिया है, तो यहाँ पे जो है मैंने जो भी किया होगा ये भी पास्ट में किया होगा। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है I blank him for a long time. तो यहाँ पे भी आपको जो है फॉर अ लॉन्ग टाइम दिया है, तो यहाँ पे जो इस, इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आई के हिसाब से यहाँ पे जो है हैव नोन इसका करेक्ट हो जाएगा। I have known him for a long time मतलब मैं उसे लंबे समय से जानता हूँ, तो इसका सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, we blank English for five years. यहाँ पे भी टाइम दिया है फॉर फाइव ईयर्स, तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। तो हैव बीन स्टडिंग इसका करेक्ट हो जाएगा। We have been studying English for five years, तो इसका जो है बी सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा हम पाँच साल से अंग्रेजी पढ़ रहे हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, Abdul blank to be a doctor. तो Abdul wants to be a doctor, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब कोई किसी की इच्छा हो, जैसे मतलब अब्दुल जो है डॉक्टर बनना चाहता है, तो इस सेंटेंस का जो है वांट्स हमेशा जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट के हमेशा यूज करेंगे, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब्दुल डॉक्टर बनना चाहता है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है, if you blank at once you will arrive by six o'clock. तो इसमें जो है आपको याद रखना है हमेशा, तो इस सेंटेंस का जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये ऑप्शन ए हो जाएगा। If you start, if you start at once तो you will arrive by six o'clock, मतलब यदि आप एक बार में शुरू करते हैं तो आप छः बजे तक पहुंचेंगे। अगर आप शुरू करते हैं मतलब अगर आप अभी शुरू करते हैं तो मतलब ये प्रेजेंट में होगा, और आगे जो है you will, you will arrive मतलब ये फ्यूचर में है। तो आपको मैंने बताया जब शुरुआत वाली जो सेंटेंस होती है, जब इफ से शुरुआत होती है, इफ या सपोज से, तो आपको हमेशा जो है इसमें जो है हमेशा प्रेजेंट, प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज करना है और आगे वाले में हमेशा फ्यूचर इंडेफिनिट यूज करना है। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा यदि आप एक बार में शुरू करते हैं तो आप जो है छः बजे तक पहुंचेंगे। तो अगर आप अभी शुरू करेंगे तो भी तभी पहुंचेंगे ना, तो फ्यूचर में पहुंचेंगे, अभी शुरू करेंगे तो अभी के लिए प्रेजेंट यूज करेंगे और फ्यूचर के लिए जब पहुंचेंगे तो फ्यूचर करेंगे। तो इसका मैंने आपको मतलब बता दिया है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, he blank out five minute ago. तो आपको जो सेंटेंस में अगो दिया है तो आपको हमेशा जो है पास्ट इंडेफिनिट यूज करना है। तो यहाँ पे जो है गो का सेकंड फॉर्म जो है वेंट, इसका करेक्ट हो जाएगा। तो he went out five minute ago, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह पाँच मिनट पहले बाहर जो है बाहर गया था, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है, the baby blank all morning. तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा हैज बीन क्राइंग। तो the baby has been crying all morning, तो इसका जो है करेक्ट आंसर जो है हैज बीन क्राइंग, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है, I blank Kamna this week. तो यहाँ पे जो है आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा आई हैव नॉट सीन. तो I have not seen Kamna this week, मतलब मैंने इस हफ्ते कामना को नहीं देखा है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है, this paper blank twice weekly.
तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये क्या होगा, आप लोग पहले सोच लीजिए। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा दिस पेपर अपीयर्स जो है ट्वाइस वीकली, मतलब यह पेपर साप्ताहिक रूप से दो बार आता है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 18, by this time next year Geeta blank her university degree. तो इसमें जो है by this time next year मतलब अगले साल इसी समय तक, अगले समय इसी समय तक गीता विश्वविद्यालय की डिग्री ले चुकी होगी। तो ले चुकी होगी के लिए जो है विल हैव टेकन का यूज करते हैं, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चुकी होगी और चुके होंगे जो है हमेशा जो है विल हैव सेल हैव में यूज होता है, तो यहाँ पे जो है विल हैव इसका करेक्ट हो जाएगा, will have taken her university degree, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 जो है no sooner did she blank me than she tried to run away. तो इसमें जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, जब आपको जो है डिड दिया है तो हमेशा आपको verb की जो है फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है, तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट हो जाएगा ये हो जाएगा वॉच। तो no sooner did she watch me than she tried to run away, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा जैसे ही उसने मुझे देखा तो उसने भागने की कोशिश की, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 20, the gypsies blank the village a few days ago. तो जब सेंटेंस में आपको एगो मिल जाता है तो आपको हमेशा पास्ट इंडेफिनिट यूज करना है। तो पास्ट इंडेफिनिट की जो सेकंड फॉर्म है ये किस ऑप्शन में दिया है, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है इसका लेफ्ट करेक्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 जो है 2 years have passed since he blank here. तो आपको याद रखना है जब सेंटेंस में आपको सिंस मिल जाता है तो सिंस वाला जो सेंटेंस है ये पास्ट जो है इंडेफिनिट में रहेगा, तो इसका जो है केम इसका करेक्ट हो जाएगा, जबकि दूसरा वाला जो सेंटेंस है ये रहेगा प्रेजेंट परफेक्ट में, तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका जो मतलब हो जाएगा ये हो जाएगा उन्हें यहाँ आए 2 साल हो चुके हैं, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 22 है, the mechanic blank the vehicle since this morning. तो सिंस दिस मॉर्निंग ये टाइम दिया है, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, हैज बीन रिपेयरिंग, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा मैकेनिक आज सुबह से गाड़ी की मरम्मत कर रहा है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 23, there will be a rush for seats when the train blank. तो यहाँ पे जो है the when the train arrives यहाँ पे हो जाएगा। आप लोग सही कर लीजिए, ऑप्शन में थोड़ा मिस्टेक है, ऑप्शन में नहीं दिया है तो आप लोग यहाँ पे अराइव्स लिख लीजिए। तो इसका जो है अराइव्स यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ट्रेन के आने पर सीटों के लिए भीड़ होगी, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है, I have blank Lakshmi for the past twelve years. तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, आप लोग सोच लीजिए। तो यहाँ पे जो है हमेशा थर्ड फॉर्म आएगा, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो जो के एन ओ डब्ल्यू नो जो है, नो का जो फर्स्ट फॉर्म है ये फर्स्ट फॉर्म है, सेकंड फॉर्म जो है ये है सेकंड फॉर्म, और थर्ड फॉर्म जो है ये है इसका थर्ड फॉर्म। तो ये आप याद रखें। तो यहाँ पे हैव के साथ हमेशा थर्ड फॉर्म आता है, तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मैं लक्ष्मी को पिछले बारह सालों से जानता हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फाइव है, the engineers blank this bridge since last year. तो जब सिंस लास्ट ईयर दिया है तो इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, यहाँ पे सिंस लास्ट ईयर दिया है तो यहाँ पे जो है टाइम दिया है तो हैव बीन रिपेयरिंग इसका जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है, he told me that he blank the movie. तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो है ये सेंटेंस जो दिया है ये इनडायरेक्ट स्पीच का है। तो इनडायरेक्ट स्पीच में जो है हमेशा जो है यहाँ पे जो है पास्ट की verb आना चाहिए। तो पास्ट की verb जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, हैव्ड फिनिश्ड इसका करेक्ट हो जाएगा। अगर ये ऑप्शन क्यों नहीं आया, यहाँ पे फिनिशिंग होना चाहिए था, तो यहाँ पे जो है इसका ये तो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है, if I blank if I blank a doctor I would serve the poor. तो यहाँ पे जो है वो कोरी कल्पना है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। जब आपको जो है कोरी कल्पना हो, जैसे अगर मैं डॉक्टर होता, if I were a doctor, तो यहाँ पे जो है हमेशा आप वर का यूज करेंगे, आई वर आ डॉक्टर। अगर मैं डॉक्टर होता, मतलब यहाँ पे कोरी कल्पना कर रहा है वो, अगर मैं डॉक्टर होता तो गरीबों की सेवा करता। तो यहाँ पे डॉक्टर तो वो नहीं है, तो यहाँ पे वो कोरी कल्पना कर रहा है, इसलिए आई के साथ हमेशा वर आएगा। तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट जो है, they reached the railway station. यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोग सही कर लीजिए। दे के साथ है, यहाँ पे हैड आना चाहिए। They had reached the railway station before the train blank. तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। They had reached the railway station we जो है बिफोर द ट्रेन लेफ्ट. तो आपको हमेशा याद रखना है जब सेंटेंस के बीचों बीच में जो है बिफोर मिल जाता है तो शुरुआत वाला जो सेंटेंस का जो शुरुआत वाला सेंटेंस होगा ये किस में होगा, तो ये होगा पास्ट परफेक्ट में, जबकि दूसरा वाला जो है पास्ट इंडेफिनिट में होगा। तो ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन जो है, she blank college last that day. तो यहाँ पे जो है लास्ट दैट डे ये जो है दिया है टाइम, तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन जो है इसका डी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे टाइम दिया है इसलिए पास्ट जो है इंडेफिनिट यूज करेंगे। She reached college last that day, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो है इसका मतलब जो हो जाएगा वह उस दिन आखिरी बार कॉलेज पहुंची थी, इसका मतलब हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, इस वीडियो का लास्ट जो है, Lokesh was busy when we blank to see him. तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन जो है यहाँ पे जो है ये कौन सा टेंस दिया है, ये दिया है पास्ट का, तो यहाँ पे भी आपको पास्ट लगाना है, तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगर चैनल पर पहले विजिट करें चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।